गड़ेश चतोथी का तिवार शुरू होने वाला है जिसमें हम गड़ेश जी को अलग अलग तरह के डेली मोदक बना के चड़ाते हैं तो हम आज सूजी का मोदक बनाना बताएंगे यह बहुत इजी और जल्दी से बनने वाला होता है तो आएए चलते हैं इसके इंग्रीडियन्स देखते हैं वेल्दी कम टू माइ केचन हम गोता कैसे बनाते हैं तो इसके लिए हम एक कप सूजी लेंगे जितनी हम सूजी लेंगे उतनी हम चीनी लेंगे और दूध सूजी से हम मंच इन डबल लेंगे यह मॉल्ड नहीं होगा तो हम हासे भी बना सकते हैं तो चलिए सबसे पहले हम थोड़ा सभ़ाई में में मेल्ट करते हैं कड़ाई गरम हो गया है थोड़े साब की डालेंगे टोड़ा और फिर हम इसमें सुजी डाल के सुजी को थोड़ा सा भूं लेंगे बहुत जारदा नहीं बूनना है इसका हलका सा कलरेंगे और थोड़ी किसी खुसबू आने लगे इतना ही हमको भूनना है इसको चलाके हुए भून लेंगे इसको थोड़ा सा पांच मिनट करीब इसको भून लेंगे फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे इसका हमको बहुत जादा कलर नहीं चेंज करना है बस इसका कच्छा बंग खतम हो क्षाने में खाने में कच्छा न लगे इतना हमको करना है अर bisa बचना चाहिं हुए हम इसमें दू ड्ुप दू ढल देंगे तो मैंने सोजी एक कप करीक्ष डरी थी तो हम इसमें दो कप आ जाल देंगे और चीनी टाल देंगे चीनी के देखा आप थे लेग ब्छाब करीश कर लेंगे जो लम्स बन भी गया है तो इसको हम ऐसे दबा के फोट देंगे चलाते रहेंगे इसको फ्लेम को तेज करके इसको सुखाना है अयाशिषर दरें हम थोड़ा सा फूट कलर सकते हैं यलो फूट कलर यह फिर के से डल ना चाहे तो के से डाल सकते हैं इसे देखने में अच्छा लगे अब मैंने इस में हल्का था येलो फूट कलर डाला है निक्स कर लिएंगे अजिस इसे देखे कलर डालने से देखने में थोड़ा अच्छा लगने लगा है इसको हम अच्छे से सुखा लेंगे कि ये डो के जैसे बंचे अब अच्छे से सूख गया इसने पड़ाई को छोड़ दिया है इसको हम प्लेट में निकाल के ठंड़ कर लेंगे में प्लेट निकाल लिया है अब इसमें ढि फोड़ी सी चीनी मिला के इसको ग्राइंड कर लेंगे निलाइची शील के डालनेगे के देखें इसको मैंने ग्राइंड कर लिए इसको हम कटोरी मिन देखें निकाल में इस लिए करें गाल आना से अब मॉल्ड दाओने के लिए एक मअ मोल्ड जाएंगे छोए इसे रख अप इतले तक दूञ खुलेंगे थी आसे जटी कर देंगे अब हम इसमें ही अपना डुों डालेंगे घुटि झात करें दबार है कि इसमें ऐसेड ग्डा दीगे तरह कि इसे इसका इम्प्रेसइन जो है मूली का आजा इस में ऑर फिर हम इसमें using a बना हिए जह इसमें डाल देंगे और उपर से फिर से हम इसको ऐसे डो से बंद कर देंगे फिर आराम से हम सांचे को को लेंगे यह देखिए और इसको आराम से ऐसे निकाल लेंगे इसी तरह से हम सारे बना लेंगे इसको पहले बंद करेंगे इसको दबा के नीचे तक पहुंच जाए और जो अगर यहां से एक्स्टर निकलता है इसको हटा देंगे इसको यहां से दबा दबा के चारों तरफ प्रेस कर देंगे कि देखिए यह भी बन गया अगर हमारे पाल सांचा नहीं है तो हम इसको ऐसे देंगे और इसको गोल करके और थोड़ा सा इसके अंदर इस्टपिंग भर देंगे ऐसे और फिर इसको ऐसे किसी का मोदक का सेव देंगे अगर हम किसी चम घुए चम्मच के चम से या चाकू से यह तोड़ासा डिजाइं बना देंगे इस तरह से भना के चारों तरफ हैसे लिए इस तरह से भी मोदक हमारा विन अचय का बन जाएगा कि एक रेकिके कि ऑता अच्छ बना आ है दोनों दिखिए इसी तरह से हम सारे मोदश बना लेंगे देखिए सारे मोदश बनकर तयार है और यह सांचे से बनाया थे और यह हाथ से बनाया था आपको यह मेरी recipe मोदश की कैसी लगी आप comment करके बताएएगा मेरे video को like कीजेगा चैनल को subscribe करना मत बूलेगा वेल बटन को दवाईएगा ताक कि मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए थैंक यू फॉर वाचिंग वीडियो